चलिए अब देखिए हम लोगों को पढ़ना है एप्लीकेशन ऑफ डिटरमिनेंट। तो डिटरमिनेंट का एप्लीकेशन क्या है वो चीज आप समझो। Application of determinant to find to find area of our triangle. तो बेटा जब ट्रायंगल का एरिया निकालना हो तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर आपको वर्टिसेस गिवन है, वर्टिसेस गिवन है, और कैसे गिवन है कि एक वर्टिसेस मान लीजिए x one comma y one है, दूसरा वर्टिस, वर्टेक्स क्या है x two comma y two है, तीसरा वर्टेक्स आपके पास x three comma y three. इसका मतलब ये कि अगर आपके पास ऐसा ट्रायंगल बना हुआ है, ये x one comma y one है, ये x two comma y two है, और ये आपके पास x three comma y three है। तो आप ध्यान रखेंगे कि ट्रायंगल का जो एरिया होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल, वो बेटा आपके पास होगा वन बाई टू, और डिटरमिनेंट ऐसे लिखेंगे x one y one one, x two y two one, x three y three one, और इस पूरे का माड, क्योंकि हो सकता है वैल्यू निगेटिव आ जाए तो आप उसका क्या ले लोगे, माड ले लोगे, इतने स्क्वायर यूनिट। तो पहला काम ये करिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए सभी लोग, फिर हम इस पर एक एग्जांपल लेते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, अब हम एग्जांपल देख लेते हैं। एक ऐसा एग्जांपल लेते हैं जिसका एरिया हम लोग निकाल भी सके और इससे निकाल सके तो हम उसको वेरीफाई भी कर सकें। तो देखिए vertices of triangle, triangle, triangle A R, एक वर्टिसेस हमने ले लिया जीरो कामा जीरो, या मान लो हमने ले लिया जीरो कामा फोर, दूसरा वर्टिसेस हमने ले लिया चलिए जीरो कामा जीरो, तीसरा हमने ले लिया थ्री कामा जीरो। देखिए अगर ज्योमेट्री से हम लोग फिगर बनाएँ तो जीरो कामा फोर का मतलब है एक्स जीरो वाई फोर, तो ये पॉइंट होगा जीरो कामा फोर, जहां पर ये हाइट, ये डिस्टेंस कितनी गई फोर, जीरो कामा जीरो ये ओरिजिन होगा, और थ्री कामा जीरो यहां पर होगा एक्स एक्सिस पर थ्री कामा जीरो। तो इस टाइप से जो ट्रायंगल बना ये वाला, जिसको हम कलर चेंज करके भी बना रहे हैं, मान लीजिए यहाँ पर हमने कलर चेंज कर दिया आपके पास, ये कर दिया, ये जो ट्रायंगल आपको मिल रहा है ये, ये और ये, इस ट्रायंगल का एरिया आप निकाल भी सकते हैं जर्नल कैसे भाई, ट्रायंगल का एरिया होता है one by two, base, base कितना आपके पास यहाँ पर थ्री, इंटू हाइट, हाइट कितनी आपके पास, हाइट अगर आप देखें तो यहाँ पर कितनी जा रही, फोर जा रही, तो आप इससे देखें तो आप एरिया बता सकते हैं सिक्स स्क्वायर यूनिट्स। अब हम लोग डिटरमिनेंट से करते हैं, तो डिटरमिनेंट में आप क्या करोगे, वन बाई टू, यहाँ पर आइए x1 x1 की वैल्यू पहले हम लिख लेते हैं। X1 y1 one x2 y2 one और x3 y3 one और इस पूरे का भी माड तो वन बाई टू ज़ीरो ये x1 हो गया ज़ीरो ये हो गया आपके पास फोर वाई वन की वैल्यू और ये वन हो गया। यहाँ पर हो गया ज़ीरो ज़ीरो वन और यहाँ पर हो गया थ्री ज़ीरो वन। देखिए, बहुत अच्छी बात है, हमारे पास इससे हम एक्सपेंड कर सकते हैं, क्योंकि ये दो ज़ीरो मिल गए। तो आप जब सेकेंड रो की हेल्प से एक्सपेंड करें तो वन बाई टू अच्छा ये एलिमेंट है आपके पास टू थ्री टू थ्री का मतलब हुआ फाइव एड होने पर, यानी कि एक आड नंबर है तो यहाँ माइनस आएगा तो माइनस वन। ठीक है, मार्ट लगाते रहिएगा ये। तो यहाँ पर भी मार्ट होगा। अब ब्रैकेट में इसका इससे प्रोडक्ट हो, नहीं, इससे नहीं, सॉरी, इसका इससे प्रोडक्ट होगा और माइनस के साथ इसका इससे प्रोडक्ट होगा। तो देखो ये ज़ीरो आएगा, माइनस का ट्वेल्व आएगा। यहाँ पर आप जरा सिंप्लीफाई करें तो ये आपको मिल जाएगा कितना, सिक्स स्क्वायर यूनिट। देखिए सेम आया आपके पास। तो वर्टिसेस आप triangle आप ऐसे क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। अब एक हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं, इसका आप ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट सभी लोग। अब हमने बोला if vertices of a triangle are, हमने बोल दिया मान लीजिए कि k comma zero comma k comma three comma five comma three is, ये हमने बोला आपको, ठीक है। तो इसका हमने एक मिनट जरा टू थ्री और यहाँ हमने एक पॉइंट दे दिया आपको, इज़ हमने एरिया दे दिया टू स्क्वायर यूनिट, मान लो ये दे दिया स्क्वायर यूनिट्स। तो आपको क्या करना है, के की वैल्यू बतानी बेटा, देन के इक्वल क्वेश्चन। आप क्या करेंगे, one by two x one k x two zero, ये sorry y two y one zero, x one y one one, तो ये इस टाइप से। फिर एक्स टू कितना के, दूसरे वाले से देखिए वाई टू थ्री, ये वन, यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या मिलेगा फाइव, और ये आपको मिलेगा थ्री, और ये आपको मिलेगा वन, दिस इक्वल आपको दिया हुआ है सिक्स। अब देखिए यहाँ पर आप प्रॉपर्टी ना लगाइए, यहाँ पर आप डायरेक्ट एक्सपेंड कर देंगे, क्योंकि ये प्रॉपर्टी का क्वेश्चन नहीं है। प्रॉपर्टी वाले क्वेश्चन में आपके पास लिख कर आएगा, यहाँ तो हमें बस वैल्यू निकालनी, तो दिस इक्वल सिक्स हो जाएगा। तो देखिए आप जब right side sorry left hand side को कैलकुलेट करेंगे तो k into three minus three zero हो जाएगा बेटा, माइनस ज़ीरो इंटू यहाँ पर करेंगे तो ज़ीरो के साथ कुछ भी आए वो ज़ीरो ही रहेगा। यहाँ पर आप बोलेंगे माइनस सॉरी प्लस का वन इंटू ये बनेगा आपके पास थ्री के माइनस का फाइव के, दिस इक्वल सिक्स। आप जरा सिंप्लीफाई करें तो देखिए ये ज़ीरो zero minus two k equal six. तो यहाँ से के की वैल्यू, अच्छा माड लगा होता है यहाँ पर बेटा, माड लगाते रहना, उस माड का काम है यहाँ पर, ये माड आप लगाते रहिएगा। तो यहाँ पर आप देखें तो माइनस टू के से टू के बचेगा, के पर माड लगा लीजिए इक्वल सिक्स। तो यहाँ से आप देखें माड आप के इक्वल कितना आएगा आपके पास, थ्री आएगा। तो यहाँ से आप के की वैल्यू बता सकते हैं क्या होगी, प्लस माइनस थ्री। तो ये आपके पास आंसर बन जाएगा। अच्छा देखो हम फिगर से बनाने की कोशिश करते हैं कि कौन सी वैल्यू एक्सेप्ट होगी। के कामा जीरो कुछ होगा, के कामा थ्री उसी के हिसाब से होगा, और फाइव कामा थ्री आप बता सकते हैं, फाइव कामा थ्री ऐसे कुछ होगा, यहाँ पर फाइव कामा थ्री और के कामा थ्री कुछ यहाँ पर होगा, यानी कि हाइट इसकी भी वही है, और के कामा जीरो यहाँ नीचे होगा, के कामा जीरो। तो आप ऐसे भी देखें राइट एंगल ट्रायंगल के हिसाब से, तो यानी कि ये डिस्टेंस आपके पास कितनी बनी, के, और ये जो गैपिंग है आपके पास ये क्या है बेटा, फाइव माइनस के है। तो आप लगा सकते हो one by two k into five minus k equal शायद कितना दिया था, थ्री दिया था। तो यहाँ से आपको मिलेगा five k minus k square equal to कितना मिलेगा, ये सिक्स मिलेगा। तो आपको के स्क्वायर माइनस का five k plus six equal zero मिला। तो यहाँ से आपके के के दो फैक्टर आएंगे, एक प्लस थ्री आएगा, एक आपके पास टू आएगा। तो यानी कि जो वैल्यू एक्सेप्ट होगी वो प्लस थ्री वाली होगी। ठीक है बेटा, फिगर से हमने एक रफली आइडिया लिया। तो आप के की वैल्यू फाइनल कितनी एक्सेप्ट कर लेंगे, थ्री। तो ये तो होता है एरिया निकालने के लिए। अब दूसरा एक पॉइंट इसी से आप छोटा सा एक पॉइंट और याद रखें, तो वो क्या पॉइंट है जरा समझें ध्यान से। अब एक पॉइंट है आपके पास, कंडीशन फॉर collinear point. देखिए आपको पता होगा collinear पॉइंट का मतलब होता है जो एक ही लाइन में हो, जो एक ही लाइन में हो। तो एक ही लाइन में जो पॉइंट होंगे तो आपके पास ट्रायंगल तो बनेगा नहीं, मतलब आपके पास ये भी एक यहाँ पर है, ये भी यहाँ पर है और ये भी यहाँ पर है। जब एक ही लाइन में तो ट्रायंगल नहीं बनेगा, और ट्रायंगल नहीं बनेगा तो एरिया ऑफ ट्रायंगल बेटा कितना हो जाएगा, जीरो। जब एरिया ऑफ ट्रायंगल जीरो हो जाएगा तो आप one by two x one y one one, x two y two one, x three y three one, इसको कितना कर देंगे जीरो। जब टू का मल्टीप्लाई कर दोगे तो कंडीशन आपके पास फाइनल ये निकल कर आ जाएगी इस टाइप से, ये आपके पास फाइनल कंडीशन बन जाएगी this equal zero. तो ये होता है collinear की कंडीशन, इसको आप याद रखेंगे, बहुत important competition point of view से भी। तो इस कंडीशन को आप याद रख करके रखें कि कंडीशन आपके पास ये बनेगा। अब इस पर हम एक क्वेश्चन लेते हैं तुरंत, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग। क्वेश्चन आपके पास ये है कि prove that A comma B plus C, B comma C plus A and C comma A plus B are collinear. तो बेटा आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे ए बी सी, यहाँ आएगा बी प्लस सी, यहाँ आएगा सी प्लस ए, यहाँ होगा ए प्लस बी और यहाँ होगा वन वन वन। आप क्या करिए, फर्स्ट कॉलम को ऐड करिए फर्स्ट प्लस सेकेंड में, तो आपको डिटरमिनेंट की वैल्यू जीरो मिल जाएगी, यानी कि ये कैसे है, कोलिनियर है। देखिए ये बना, ये बना, ये बना, B plus C, C plus A, A plus B, one one one. यहां से आप कॉमन ले लीजिएगा A plus B plus C, तो आपको ये पूरा वन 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 मिल जाएगा और ये भी कितना है वन वन।